सब रोगान्दा इलाज रेकी स्पर्ष चकित्सा रेकी मुडली जानकारी रेकी की है? रेकी जपानी पाशादा एक शबद है जी दार्थ है सरब व्यापी जीवन शक्ती जपानी पाशाच रेकी दार्थ सरब व्यापी मतला विशव व्यापी ते रेकी दा अर्थ है जीवन शक्ति असी सारे इस जीवन शक्ति नो लेके ही जन में आ ते इस शक्ति दुआरा ही जीवन जियों दिया दुनिया दिये सर्व उच शक्ति है रेकी की नहीं है रेकी कोई तर्म नहीं ये दा कोई पंथ जा वर्ग नहीं रेकी दा तंतर मंतर नाल किसे किसम दा कोई सबंद नहीं, मेली विद्या जा राक्षी विद्या दे नाल विए दा कोई सबंद नहीं, नाई हिपनोटिजम ते मानवी शास्तर मनु विज्ञान दे तरिक्या नाल कोई सबंद है, रेकी किसे वी तरम दे वरुद्ध नहीं है, एदा उदेश प्राणी मात्तर दी पलाई करने हैं। रेकी परमात्मा मुलों बक्षी होई शक्ती हैं। जिस नल विचारता रानू बल मिल्द हैं ते नकारात्मक रूचियां खतम होंदी हैं। स्पर्श चिकित्सा दे परियोग सिरी राम दे स्पर्श नाल फेर तो जिन्दा होई अहल्या, सिरी क्रिशन दे स्पर्श नाल अंगा दे विकार तो मुक्त होया शिशुपाल, ते कंस दी कुबडी दासियाद, साड़े शस्त्रांच वर्नन कीते होई स्पर्श, चिकित्सा दे महत्त पूरन उदारन गिने जा स सकते हैं, अजय कई उदारन पुरानेक शास्त्रा मेंच दित्ते गई हैं, लंडन दे एक डॉक्टर सिरी होजिस ने एक स्पर्श चकित्सक सिरी ज्योप बोल्ड वुड दी सहायता नाला ने का स्पर्श चकित्सा दे पर्योग कीते, एक सबजीदे बीज नू दो इक हिसे नू स्पर्श चकित्सक सिरी बोल्ड वुड ने अपने हतांच राख के स्पर्श शक्ती प्रदान कीती, कुछ दिना दे स्पर्श नाल खारे पाणी नाल सडे होए बीज फिर तो जीवत हो गए, ति उना बीजां तों बाकियां दे मुकाबले ज्यादा उत्पाद जिस दूजे हिसे नू स्पर्श चकित्सा दा लाब नहीं मिलिया सियो सड़के पूरी तरा नश्ट होगे, वर नस्पती उत्याजय अनेकां प्रयोग करके उना स्पर्श चकित्सा दे नतीजयानू पर्मानेत कीता, कैलिफोर्निया दी जी एफ युनिवेस्टी दे प्रफ प्रफियान दे स्रीर ते किता, एक तजर्बे राईं चाड़ी वेक्तियान दे मुड़े दी चमडी दा प्रिशन करके थोड़ा जय चमडी दा टुकड़ा कड़े आ गया ते अद्धे वेक्तियां दे उना दी जानकारी तो बगयरी स्पर्श चकित्सा दा प्रियोग किता बाकी दे अद्दे लोकां ते द्वाई ते मलम्दा पर योग किता गया। दोसरा रेकी दा कोई पंथ जातरम नहीं है। सारे मनुखे नू सिक सक दे हैं, तीसरा रेकी व्यक्ती दी शक्ती दा संतुलन बणाई रख दी हैं, चोथा रेकी व्यक्ती दे सरीलिक दुख दर्दनूं दूर करन दे नाल-नाल, मानसिक परिशानी दे पावनावां दे बंदन तोवे मुक्त कर दी है पजवा रेकी बिमारियां दे इलाज नाल नाल उना बिमारियां दे मूल कारना दे असर करके सदा निरोगी बने रेंच मदद कर दी है छेवा क्या जानदा के कुद्रत वलों बक्षियां गया शक्तियां दा एक सदारन व्यक्ती, 100 विचों केवल 10 प्रतिशत ही परयोग कर दा है, इस तो वदनी, रेकी द्वारा उना कुद्रती शक्तियां विच वदना हुंदा है, जीवन δे प्रतिश जागरती वद्धीयति कम करन दी 7. रेकी द्वारा स्रीरक, प्राणिक, मानसिक रूप शुद्धी ते शक्ती प्रापता हुन्दी है, नाल नाल आत्मक विकास भी हुन्द है 8. रेकी द्वारा शास्त्रांच दसे गए काया कल्प अर्थात सदा जुआन बने रेंदा रहस मिल जान्द है ते चेतना दावी विकास सुन्द है 9. रेकी मनुखनू चिंता मुक्त कर दी है 10. रेकी द्वारा असाद रोगन तोंवी मुक्ते मिल सकती है 11. अन्तिम स्टेय ते पुझे होई दुख दरते बिमारियां विच्वी रेकी द्वारा राहत मिल सकती है 12. रेकी विदेनू सिर्फ रोगी व्यक्ती नहीं सो गो तंद्रुस्त व्यक्ती वी सिख सकता है 12. रेकी द्वारा व्यक्ती नू कुद्रदाई का नुखा प्यार मिल दै जिस नल प्यार दी कमी दाय सास दूर हो जन दै 12. इस तरह प्यार नल पर पूर व्यक्ती नू दूसरे लोकांच प्यार वंडन दी प्रेधना मिल दी है 14. रेकी दी सब तो वड़ी विशेशता ही है के बगैर किसे दुवाई हर तरह दी बिमारी दे इलाज दी संभावना है 15. रेकी नल नस्दीक बैठी व्यक्ती दा स्पर्श दूरा इलाज किता जंद है 16. रेकी दा प्रयोग वपार खेती बाड़ी ते मशीनरी थे भी बहुत लाब दा एक सिद्ध होय है 16. रेकी द्वारा सी अपने वाहना करांते परवारांते किसे भी कीमते चीज़ दी रख्या कर सकते 17. सब तो पहला रेकी विदी विच है इदी सरलता 17. सिर्फ दो चार दिन दी ट्रेनिंग द्वारा रेकी दा ग्यान सिख्या ते अनुभव दे अभ्यास दी लोड होंदी 18. होरना विदियां विच्छ विशेश परकार दी त्यारी योगता जा उमर दी जरूरत पहन दी है 18. किसे वी उमर दा व्यक्ति किसे वी योगता जा कट पड़ेया लिख्या होगे जावद सिख्छन दी इच्छा होंदी इनुँ सिख सकता है क्योंकि रेकी विदी दा आधार रेकी मास्टर दी शक्ती पात दी सिख्या ही है 19. जेकर कोई रोगी व्यक्ति किसे रोग तो छुटकारा पॉणली रेकी दा इस्तेमाल करता है तरीकी उनुँ छेती तो छेती रोग मुक्त होंद दर्द ते मानसिक तनानू काट जा खतम करन ते दिल च नमी उमंग दा संचार करन वेच उप्योगी होंदी है 20. विवा रेकी साधे सरीर दे हर किसम दे रोगानू ठीक कर दी है इस चो कोई शक नहीं पर रोगी दा ठीक होना जल्दी जा देर नालिस म्रीज उपर निर्बर करता है उदी इच्छा शक्ति उपर निर्बर करता है जा उदी कर्मा उपर निर्बर करता है इसे लिए कुछ मरीज तो बहुत जल्दी ठीक हो जान दे हन के कुछ काफी देर इलाज कराउन तो बाद भी ठीक नहीं होंदे पर 95 प्रतिशत मरीज साड़ी सेंटर विच ठीक हो के ही जान दे हन ते हजारां दे गिंतीच मरीज रेकी शक्ती राही लाब उठा रही हन रेकी दा इतिहास रेकी हत्थां दे स्पर्श राई तांदरुस्ती ते नमा जीवन प्रापत करंदीक अध्पुत कुदर्ती तक नहीं कै साड़े शास्त्रां विच दे कहाणियां चैसी कई वारे पढ़ देती सुन दे आयां के फलाणे ईश्वर देव जश संत ने ये स्थां हत्थां दे स्पर्श नाल किसे नू रोग मुक्त कर देता किसे विच नमी जान फूक देती आद रेकी किननी हजार साल पुराणी है इदा सही ती हास्ता आज पता नहीं लग सकया पर महात्मा बुद्ध ते इस समसीदे जमाने चैसे विद्या था खूब परचार सी जिना आज तो दो टाई हजार साल पहले अवतार था रहा सी पहला संताम हात मामा तांतरे कान जा दूगरां ताकी सी मत सी आम व्यक्ती दियना तक पॉंच नहीं सी इसले ये लाज विद्या गुरुचे ले दी प्रम्परा राई है इक दूजे दी हत्थां चो हुंदे होई पुराणे शास्त्रां दी रहस्माई पाशाच चुपी रही क्यो देरे महत्ता पूरण नहीं मन्या गया इसे कारण ए विद्या पर बावशाली हुंदे होई भी आम व्यक्ती तक नहीं पुजण दिती गई जिससे पिछे मूल कारण शैदे इसी के मूल तत आत्मा दी बजाए स्रीर उपचारता की सीमत ना रह जाए दूसरा कारण ए ए रि ती जा कारण शैदे विर्या है कि तपस्वीति महात्पावानू अपने महत्तवनू सदा बनाई रखन ले इस विद्यानू गुप्त रख्या जिनाने बड़ी तपस्या जा सेवा रहे इनू प्रापत कीता सी कारण कुझ विर्या हुए अज जे विद्या साड़े दर्ब्य जान मजूद है ते इनू हर कोई व्यक्ति इनू सिख के कुझ गंटियां वेची रेकी उपचारक जा रेकी मास्टर बन सकता है जिस विद्यानू प्रापत करन ले पहला महात्मामा संतानू लंबी को और तपस्या करनी बेंदी सी ओही विद्या जसानू थोड़े जेतान से जा थोड़ी जी प्यास वेच असानी नाल प्रापत हो रही है इनी असान वंडन योग कला नू पुनर जीवत केता डॉक्टर मिकाव उस्वी ने एस विद्यानू पुनर जीवत करन ते दी महानता नू स्थापत करन दा सेरा उनानू ही जान्द है जिना दी मेनत पस्यादा अजसी सब खा रहे जेकर डॉक्टर उस्वी सालं तक खोज करके अपने वर्ता ते त्यान द्वारा एस विद्यानू पृपत ना कर दे ता शाय दे रेकी विद्या एसे तरह साड़े शास्त्रांच चुपी रहा जान्दे ते सदार्न व्यक्ति तक कदी भी ना पौन सकते